लोकसभा चुनाव के बीच बिहार की सियासत में अब न्यायपालिका को जाति से जोड़कर मुद्दा बनाया जा रहा है। ये हैं आरजेडी के वरिष्ठ नेता शिवानंद तिवारी, जिन्होंने न्यायपालिका के फैसले पर ही प्रश्न चिन्ह लगा दिया है। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और आरजेडी अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव का खुद को तारणहार समझने वाले शिवानंद तिवारी ने न्यायपालिका पर बेहद आपत्तिजनक बयान दिया है। शिवानंद ने कहा है कि लालू को सजा इसलिए हुई है क्योंकि जज सवर्ण समाज के थे और इस वजह से ये फैसला लालू के खिलाफ आया। इतना ही नहीं, शिवानंद ने तो यहां तक कह दिया कि जज साहब की भी जात होती है, वो सीधे आसमान से नहीं टपक जाते।
जज साहब लोगों की भी जात होती है, ऐसा थोड़ा है कि जज जो है <clears throat> आसमान से सीधे टपक जाता है। किस ढंग से काम हुआ है वो सब हम लोग देखें। आप देखिए कि लालू यादव का जो फॉडर स्कैम में जो जितना FIR में उन पर हुआ है, 5 या 6, सब में कॉन्स्पिरेसी का चार्ज है। और वहाँ जो जज थे RN प्रसाद, उन्होंने इसको मान लिया कि हाँ भाई संविधान जो ये कह रहा है, इनका एक कॉन्स्पिरेसी के चार्ज में इनको सजा मिल गई, बाकी जो है कॉन्स्पिरेसी पर सुनवाई नहीं होगी, सब एक मान लिया जाएगा। और सुप्रीम कोर्ट में अरुण मिश्रा जज बैठा है, वो कहे कि नहीं सब अलग अलग होगा। तो यही तो साफ दिखाई दे रहा है ना कि भाई कास्ट सिस्टम जो है ऑपरेट कर रहा है।
उधर बिहार के डिप्टी सीएम सुशील मोदी ने ट्वीट कर Congress अध्यक्ष राहुल गांधी पर हमला बोला है। सुशील मोदी ने ट्वीट कर कहा है कि लालू की परेशानी के लिए राहुल खुद जिम्मेदार हैं। सुशील मोदी ने राहुल पर हमला बोला तो Congress से पाला बदलकर जेडीयू की नाव में सवार होने वाले अशोक चौधरी ने लालू यादव की हालत के लिए Congress को ही जिम्मेदार बताया। वहीं जेडीयू प्रवक्ता अजय आलोक ने भी शिवानंद तिवारी के बयान पर तीखा हमला बोला।
जो चार्जशीट हुआ है चारा घोटाला में या चारा घोटाला उजागर जो हुआ वो तो यूपीए के समय में ही हुआ था और हम समझते हैं सुशील मोदी जी जो बात कर रहे हैं उसमें सत्यता भी है।
जब पटना हाई कोर्ट ने संज्ञान लिया, कहा कि आर्मी को हस्तक्षेप करना चाहिए, तो जजों की तारीफ करने वाले, उनके साथ फोटो खिंचाने वाले कौन थे? शिवानंद तिवारी और प्रेमचंद मिश्रा। उस वक्त जज सवर्ण नहीं थे, आज जज सवर्ण हो गए।
उधर बिहार Congress प्रदेश अध्यक्ष मदन मोहन झा ने कहा कि असल मुद्दे से ध्यान भटकाने के लिए लालू यादव को लेकर मुद्दा बनाकर एनडीए के नेता इस तरह का बयान दे रहे हैं।
5 साल एनडीए की सरकार रही है और उनको अपने काम के आधार पर वोट मांगना चाहिए, तो उनके पास सिर्फ एक ही एजेंडा ले दे के आ जाते हैं, लालू प्रसाद जी, लालू प्रसाद जी। उनके पास कोई एजेंडा है ही नहीं।
हालांकि न्यायपालिका पर प्रश्न चिन्ह लगाने वाले शिवानंद तिवारी अभी भी अपने बयान पर कायम हैं और ताल ठोक कर कह रहे हैं कि अगर इस मामले को लेकर उनकी अवमानना होती है तो वो सजा के लिए तैयार हैं, लेकिन ये सच है।
अवमानना की सजा भुगतने के लिए तैयार है, लेकिन ये सच है और हम सच बोलेंगे।
ये वही shivanand tiwari हैं जिन्होंने बिहार में ताकतवर होते लालू यादव को सत्ता से बेदखल करने के लिए चारा घोटाला मामले में केस किया था और बाद में इसकी जांच सीबीआई से कराने की मांग की थी। आज राजनीतिक हालात बदल चुके हैं। उस समय shivanand tiwari नीतीश के साथ थे, लेकिन अब जेडीयू से निकाले जाने पर तिवारी एक बार फिर लालू की शरण में हैं। ऐसे में कहीं ना कहीं उन्हें आज भी अपने किए पर जहां पछतावा है, साथ ही वो अपने पापों का प्रायश्चित करना चाहते हैं, क्योंकि shivanand tiwari अपने बयान में कई बार कह चुके हैं कि उन्होंने लालू यादव के खिलाफ केस करके बहुत बड़ा पाप कर दिया है। Bureau report, Zee Media.